हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर स्वागत है। आज के वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं संलग्नता। इससे पहले हम पढ़ चुके थे आपकी जो जेनेटिकल डिजीज होती है उनके बारे में अपन कल वाले क्लास में पढ़ चुके थे। अगर आप सभी ने कल वाले क्लास जाके नहीं देखी हो तो जाकर देख लेना, आप सभी के लिए प्लेलिस्ट अपडेटेड मिल जाएगी, प्लेलिस्ट पर आपको क्लास मिल जाएगी। और आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट सूचना यह है कि आपके लिए हमने केमिस्ट्री की भी क्लासेज स्टार्ट मैंने खुद ने कर दी है। आज आपकी केमिस्ट्री की फर्स्ट क्लास हुई थी, जो क्लास अगर आपने नहीं देखी हो अभी तक तो जाकर देख लेना। ठीक है दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे संलग्नता और संलग्नता आज पढ़ लेंगे। कल हम म्यूटेशन पढ़ के कल इस चैप्टर को क्लोज कर देंगे। परसों इस चैप्टर के वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैं आपके लिए करवाने वाला हूं। तो देखते हैं कौन कौन इसमें अटेंड करता है और किसकी कितनी तैयारी, सब पता लग जाएगा। हर चीज़ गिरकर उठना ही, गिरकर उठने में जो मज़ा आता है वो किसी में मज़ा नहीं आता। तो दोस्तों सिलेक्शन आपको लेना है, इस बार श्योर है कि सिलेक्शन आपका होगा। अगर आप 15 जने मेरे ऊपर बिलीव करके रखते हो तो 15 जनों का सिलेक्शन श्योर है। तो गारंटी के साथ अपन बात करते हैं, हर किसी में मतलब ऐसा दम नहीं है कि हमें रोक सके। हम अपना काम खुद करते हैं, हम किसी से नहीं डरते। तो दोस्तों हम बस अपना काम अपने अकॉर्डिंग करते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे, आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। सबसे पहले अपन बात करते हैं संलग्नता। लास्ट ईयर से यानी कि 2020 का जो 2020-21 का जो एग्जाम, सॉरी हाँ 2020-21 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके बाद से एक नया पैटर्न आपके लिए चलता आ रहा है। वैज्ञानिक का नाम पूछने वाला सबसे बड़ा पैटर्न चलता आ रहा है। तो ये वैज्ञानिक के नाम भी आपको सबसे ज़्यादा जेनेटिक्स से ही वैज्ञानिक के नाम पूछे जाते हैं और इसी में वैज्ञानिकों के नाम ज़्यादा आते हैं या बायोटेक्नोलॉजी से आते हैं। तो वैज्ञानिकों के नाम पूछने वाला जो ये नया पैटर्न चल रहा है, ये पैटर्न आपको फॉलो करना होगा और इसमें आपको हर वैज्ञानिक का नाम याद होना चाहिए। ठीक है, अपन ने बहुत सारे कल क्वेश्चंस मैं आपके लिए कलेक्ट करके ला रहा हूँ। वैसे आप सभी को पता है कि बीएचयू में पैरामेडिकल और फार्मेसी के एप्लीकेशन फॉर्म आ चुके हैं। इनके लिए भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, बहुत ही जल्द प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। AIIMS BSc nursing entrance exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, जल्द प्रोवाइड करवा दूंगा। एम्स के लिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है, इतने शानदार तरीके के क्वेश्चन मैं आपको दूंगा कि आप एक बार में सब कुछ क्लियर कर लोगे। ठीक है, मतलब ऐसे 500 क्वेश्चन, 500 से 600 क्वेश्चन ऐसे लाऊंगा मैं जिनमें से लगभग 70-80 क्वेश्चन ऐसे कैसे आपको ENTRANCE EXAM में देखने को मिलने वाले हैं। चलिए आज क्लास अपन स्टार्ट करते हैं संलग्नता। तो जो संलग्नता होती है ना, संलग्नता क्या होती है, संलग्नता की खोज क्या होती है। सट्टन ने, सट्टन नाम के वैज्ञानिक ने जीवों और गुणसूत्रों के मध्य सहसंबंध को बताते हुए संलग्नता की खोज की थी। किसने? सट्टन नाम का एक वैज्ञानिक था, आपको याद रखना है, सट्टन नाम के एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने जीवों और गुणसूत्रों के मध्य सहसंबंध को बताते हुए, किसको? सहसंबंध को बताते हुए संलग्नता की खोज की थी। तो ये बात याद रखना, किसकी खोज की थी? संलग्नता की खोज की थी बेटसन और पुनेट ने।
हेलो बच्चों, अगर आपको English बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने English इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज, Doubtnut App लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से English बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप हमें से हर बच्चा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो अभी जाइए और Doubtnut App पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ Doubtnut पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
ने मीठी मटर का कार्य कर संलग्न जीनों के बारे में बताया था। इंपॉर्टेंट चीज़ बात ये बनती है कि वे-, बेटसन और, अ, कौन से वैज्ञानिक थे जिन्होंने मीठी मटर पर कार्य कर संलग्न जीनों के बारे में बताया था? तो बेटसन और पुनेट नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने मी-, जिन्होंने मीठी मटर पर कार्य करके संलग्न जीनों के बारे में बताया था। आप सभी सिलेक्शन की टेंशन मत लो, आप लाइक करो मत करो, शेयर करो मत करो, जितने स्टूडेंट्स आना होगा आ जाएंगे, नहीं आएंगे तो मत आना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए बात करते हैं संलग्नता के लिए नोट लगा के कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हैं, सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाली। आज संलग्नता के बारे में कोई भी डाउट आपका नहीं रहेगा और मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ यहाँ से एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा। 100% जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसमें से एक भी बाहर नहीं जाने वाला। जिस स्टूडेंट्स ने ये बुक्स खरीद रखी है उसके सम-, उसके पास समझो कि RUHS का उसका गोल्ड, गोल्ड उसके सा-, पास है, मतलब जिसने बायोलॉजी की बुक्स जिसने खरीद रखी है समझ लो कि उसके पास RUHS entrance exam का गोल्ड उसके पास अभी रखा हुआ है। पर वो गोल्ड तब यूँ जाएगा तब उसका आप उसको पहनोगे, उसको मतलब उसको अपने ऊपर धारण करोगे तब जाके गोल्ड दुनिया को दिखेगा। लेकिन अगर आप उसको घर पर रखकर रखे रखे रखोगे तो दुनिया को नहीं दिखेगा। तो आपको उसको पढ़ना भी होता है। जिन्होंने बुक्स खरीद रखी है वो सभी कैंडिडेट जरूर बुक्स पढ़े, तो गोल्ड अपने आप में गोल्ड ही होता है। बात करते हैं संलग्नता की, तो जो संलग्नता होती है एक ही गुणसूत्र पर मौजूद जीनों में एक साथ वंशानुगत होने की प्रवृत्ति होती है। क्या होती है? एक ही जीन, एक ही गुणसूत्र पर मौजूद जीनों में एक साथ वंशानुगत होने की प्रवृत्ति होती है, संलग्न जीन कहते हैं। क्या होते हैं? एक जीन पर एक साथ वंशानुगत, एक, एक ही गुणसूत्र पर मौजूद जीनों में एक साथ वंशानुगत होने की प्रवृत्ति संलग्न जीन कहते हैं। इस घटना को संलग्नता कहा जाता है। अगर इस क्लास को अभी देख रहे हो राकेश कुमार सैनी, साहिल सैनी और माणक चंद, इसके अलावा जो अप-, अ, राजा राम सैनी है, इन सभी की बुक्स मैं यहाँ से भेज चुका हूँ। आज ही इनकी बुक्स यहाँ से मैंने डिस्पैच करवा दी है। जल्दी इन चारों कैंडिडेट्स को बुक्स मिल जाएगी। हालांकि संदीप कुमार की बुक्स भेजने वाला था लेकिन उन्होंने अभी मना कर दिया, इसलिए उनकी बुक्स अभी नहीं भेज पाया। तो कोई दिक्कत नहीं, चार कैंडिडेट्स की बुक्स मैं भेज चुका हूँ। तो आप सभी जो परेशान हो रहे थे बड़े दिनों से बुक्स के लिए, तो बुक्स आपकी मैंने भेज दी है। बुक्स अभी स्टॉक में अवेलेबल है, आप ऑर्डर कर सकते हो चाहो तो। दूसरी बात यह है कि आप सभी पीडीएफ भी खरीदना चाहो तो आपको पीडीएफ ओनली फॉर ओनली, अभी तीनों पीडीएफ अगर आप एक साथ लेते हो, PCB की पीडीएफ आप एक साथ लेते हो तो आपको डेढ़ सौ रुपये में तीनों पीडीएफ मिल रही है। बहुत शानदार ऑफर आपके लिए चल रहा है, दिवाली ऑफर जो ग्यारह नवंबर तक आपका चलने वाला है। ग्यारह नवंबर रात के बारह बजे तक आपको ये ऑफर रहने वाला है। तो ईजी तरीके, पहले ये पीडीएफ आपको दो सौ सैंतालीस रुपये की पड़ रही थी, तीनों पीडीएफ कितने की दो सौ सैंतालीस की पड़ रही थी, लेकिन अब ये पीडीएफ की प्राइस घटाकर डेढ़ सौ रुपये रख दी गई है। ठीक है, तो आप सभी ले सकते हो चाहो तो और पढ़ सकते हो, अपने ENTRANCE EXAM में सफलता हासिल कर सकते हो। जो बायोलॉजी की बुक्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स की बुक्स है, सब गोल्डन बुक्स आपके लिए रहने वाली हैं, तो सभी ज़रूर लीजिएगा। पहले अपन बाद में बात करेंगे, अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए कैसे बुक्स लेनी है तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से आप देख लेना। हम इसमें क्लास में क्लास की बात करेंगे। संलग्नता कितने प्रकार की होती है? संलग्नता दो प्रकार की होती है। पूर्ण संलग्नता, इसमें जीन विनिमय अनुपस्थित होता है। जो पूर्ण संलग्नता होती है उसमें जीन विनिमय क्या होता है? अनुपस्थित होता है। अपूर्ण संलग्नता, इसमें जीन विनिमय उपस्थित होता है। जो आपका जीन विनिमय होता है वो किसमें पाया जाता है? पूर्ण संलग्नता में अनुपस्थित होता है, जबकि अपूर्ण संलग्नता में जीन विनिमय पाया जाता है। तो इंपॉर्टेंट है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है पूर्ण संलग्नता में क्या जीन विनिमय होता है? तो पूर्ण संलग्नता में बिल्कुल जीन अनिमय, जीन विनिमय नहीं होता, लेकिन अपूर्ण संलग्नता में जीन विनिमय होता है। ठीक है, जीन विनिमय क्या होता है याद होना चाहिए आपको। जीन विनिमय क्या होता है? जीनों का आदान प्रदान, जीनों का आदान प्रदान होना ही जीन विनिमय कहलाता है। तो दोस्तों ये चीज़ ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जीन विनिमय क्या होता है। तो जीनों का आदान प्रदान होना जीन विनिमय कहलाता है। जीन विनिमय तीन प्रकार के होते हैं काइजमेटा बनने की संख्या के आधार पर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि जीन विनिमय काइजमेटा बनने के संख्या बनने की संख्या के आधार पर कितने प्रकार कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार के होते हैं। तो इंपॉर्टेंट है कौन कौन से? एकल जीन जीन विनिमय, दोहरा जीन विनिमय, बहुजीनी बहुजीन विनिमय। तो ये तीन तरह के जीन विनिमय होते हैं। जीन विनिमय तीन प्रकार के होते हैं काइजमेटा बनने की संख्या के आधार पर, एकल जीन विनिमय, दोहरा जीन विनिमय और बहुजीनी जीन बहुजीन विनिमय। तो इंपॉर्टेंट सबसे पहला जो होता है, सबसे बात इंपॉर्टेंट ये रखनी है कि किसके आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, यानी कि जो जीन विनिमय होता है वो किसके आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। तो काइजमेटा बनने की संख्या के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। एकल जीन विनिमय जो होता है, सबसे पहला एकल जी एक केवल एक काइजमेटा बनता है। एकल जीन विनिमय में क्या होता है? एक काइजमेटा बनता है और एक क्रोमेटिड जीन विनिमय की क्रिया में भाग लेता है। एकल जीन विनिमय क्या होता है? जो एकल जीन विनिमय होता है उसी में जो एकल जीन विनिमय होता है दोस्तों, उसमें एक काइजमेटा बनता है और एक ही क्रोमेटिड जीन विनिमय की क्रिया में भाग लेता है, यानी कि एक ही क्रोमेटिड जीन होता है जो जो जीन विनिमय की जीन विनिमय की क्रिया में भाग लेता है। इसके साथ जो दोहरा जीन विनिमय होता है इसमें दो काइजमेटा बनता है। क्या होता है? दो काइजमेटा बनता है और दो तीन चार क्रोमेटिड भाग ले सकते हैं। यानी कि जो आपका एकल होगा उसमें एक ही काइजमेटा बनेगा और एक ही क्रोमेटिड जीन विनिमय की प्रोसेस में पार्टिसिपेट करता है। लेकिन जो आपका दोहरा जीन विनिमय होता है, दोहरा जीन विनिमय में दो तो काइजमेटा बनते हैं। इंपॉर्टेंट बात, कितने? दो, दो काइजमेटा बनते हैं और दो तीन चार क्रोमेटिड इसमें भाग ले सकते हैं। किसमें? आपके दोहरा जीन विनिमय में। बहुजीन विनिमय क्या होता है? इसमें दो से अधिक काइजमेटा बन जाते हैं। बस इतना ध्यान रख लेना आपको, एकल में एक काइजमेटा, दोहरे में दो काइजमेटा और बहुजीन में दो से अधिक काइजमेटा बनता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बात थी जो आपकी यहाँ तक कंप्लीट हो गई। अब हम आगे बढ़ते हैं, बस थोड़ा सा और बचा हुआ, इसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं दस बारह, उसके बाद हम म्यूटेशन, म्यूटेशन को अपन कल वाले क्लास में लगभग कंप्लीट क्लोज ख़त्म कर देंगे। इसके बाद आपकी जो क्वेश्चंस होंगे वो एमसीक्यू के होंगे, वो अगली क्लास में होने वाले हैं। ठीक है, चलिए अपन बात करते हैं। क्लासेस छोड़ना आपके लिए अब बहुत ही मूर्खता का काम है। आप मूर्ख नहीं हो, आप समझदार हो, जातरुक हो, समझदार हो सभी। तो सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप में आप जुड़े हो तो नहीं जुड़े हो तो अच्छी बात है, नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाना। उसमें आप लिंक शेयर कर सकते हो, अपनी समस्या का समाधान भी वहाँ आपके लिए किया जाता है, आपसे वहाँ बात भी हो सकती है। ठीक है, चलिए जीन विनिमय अपन ने पढ़ लिया, तीन प्रकार के होते हैं। जीन विनिमय प्रोफेज फर्स्ट की पेकाइटिन अवस्था में होता है। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है कि जो जीन विनिमय की प्रोसेस होती है वो कौन से, कौन से, कौन से प्रोफेज में, कौन सी अवस्था में होता है। तो प्रोफेज फर्स्ट की जो पेकाइटिन अवस्था होती है उसमें जीन विनिमय की प्रोसेस होती है तथा हमेशा समजात गुणसूत्रों की नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच होता है। तो जीन विनिमय कहाँ होता है? जीन विनिमय समजात गुणसूत्रों की नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच के बीच होता है। जीन विनिमय गुणसूत्रों की लंबाई पर निर्भर करता है, यानी कि ये भी याद रखना, जो जीन विनिमय होता है, जीन विनिमय जो होता है वो किस पर निर्भर करता है? गुणसूत्रों की लंबाई पर भी निर्भर करता है। कहाँ पर होता है ये? ये गुणसूत्रों, समजात गुणसूत्रों की नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में होता है। कौन सी अवस्था में होता है? तो याद होना चाहिए आपको, प्रोफेज फर्स्ट की, प्रोफेज फर्स्ट की, प्रोफेज फर्स्ट की पेकाइटिन अवस्था में, प्रोफेज फर्स्ट की पेकाइटिन अवस्था में जीन विनिमय होता है और समजात गुणसूत्रों की, और समजात गुणसूत्रों की नॉन सिस्टर्ड और समजात गुणसूत्रों की नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में होता है। जीन विनिमय गुणसूत्रों की लंबाई पर निर्भर करता है। जीन विनिमय किस पर निर्भर करता है? जो गुणसूत्रों की लंबाई होती है उस पर भी निर्भर करता है। जीन विनिमय गुणसूत्रों की लंबाई पर भी निर्भर करता है। आपको याद होना चाहिए, एग्जाम में ऐसा कैसा एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछेगा, आपको बोल रहा हूँ गारंटी के साथ, आप कभी नहीं रुक सकते। अगर आपने ये बुक्स 114 पेज अगर आपने रट लिए, कंठस्थ याद हो गए, तो आपको कोई नहीं रोकने वाला RUHS nursing entrance exam में बायो की तरफ से। छाछठ फिजिक्स के कर लो तो 30 प्लस, उसमें आपको कोई नहीं रोकने वाला। तो सारा क्वेश्चन, सारा मटेरियल आपका यहीं से आने वाला है, तो अभी से आप लग जाइए। और जो ये एम्स वाले हैं, एम्स वाले भी घबराए ना, एम्स वालों के लिए भी ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। एम्स वाले ने अगर नहीं देखा हो पूरा चैप्टर तो देख लेना, एम्स वालों गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, सिलेक्शन श्योर हो जाएगा आपका जब से अच्छे चैप्टर पढ़ ले तो। ठीक है, लिंग संलग्न वंशानुगति के बारे में अपन आगे अपन बात करेंगे। अब अपन ने जीन विनिमय देख लिया, संलग्नता देख ली, और अब लिंग संलग्न वंशानुगति के बारे में आगे बात करते हैं। ऐसे लक्षण जिनके जीन गुणसूत्र पर होते हैं, ऐसे लक्षण जिनके जीन गुणसूत्र पर होते हैं, इसके साथ ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशानुगत होते हैं। यानी कि संलग्न जीन क्या होते हैं, संलग्न जीन वो होते हैं, संलग्न जीन क्या होते हैं, अपन ने देखा था कि संलग्न जीन जो होते हैं एक ही गुणसूत्र पर मौजूद जीनों में एक साथ वंशानुगत होने की प्रवृत्ति को संलग्न जीन कहते हैं। लेकिन ऐसे लक्षण, ऐसे लक्षण जिनके जीन, ऐसे लक्षण जिनके जीन गुणसूत्र पर होते हैं, लिंग गुणसूत्र पर होते हैं, इसको थोड़ा सा इसमें मॉडिफाई कर लेना। यहाँ पर ऐसे जीन जिनके जीन लिंग गुणसूत्र पर, जीन लिंग गुणसूत्र पर होते हैं, वह इनके साथ ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशानुगत होते हैं, लिंग संलग्न लक्षण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? लिंग संलग्न लक्षण कहलाते हैं। लिंग संलग्न वंशानुगति क्या होती है? तो याद करना दोबारा से, ऐसे जीन जिनके, ऐसे लक्षण जिनके जीन, ऐसे लक्षण जिनके जीन लिंग गुणसूत्र पर होते हैं और इनके साथ ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशानुगत होते हैं, लिंग संलग्न लक्षण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? लिंग संलग्न लक्षण कहलाते हैं। एक्स गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीन, एक्स गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीन पुरुष व स्त्री दोनों में अभिव्यक्त, अभिव्यक्त को जो एक्स गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीन पुरुष व स्त्री दोनों में अभिव्यक्त होते हैं, जिसे क्रिस क्रॉस आनुवंशिकता कहा जाता है। यानी कि अभिव्यक्त किसमें होते हैं? एक्स गुणसूत्र पर जो भी जीन पाए जाते हैं वो पुरुष और दोनों में अभिव्यक्त होते हैं। इसे क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है क्रिस क्रॉस आनुवंशिकता। तो पूछा जा सकता है क्रिस क्रॉस आनुवंशिकता क्या होती है? तो क्रिस क्रॉस आनुवंशिकता जो होती है उनमें एक्स गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीन पुरुष, पुरुष व स्त्री दोनों में अभिव्यक्त होते हैं, तो इसे बोला जाता है क्रिस क्रॉस आनुवंशिकता। मनुष्य में पाए जाने वाले कुछ लिंग संलग्न दोष, यानी कि लिंग संलग्न यानी कि एक्स क्रोम जो आपके सेक्स क्रोमोसोम होते हैं उनकी वजह से होने वाले दोष, यानी कि लिंग, लिंग संलग्न दोष कौन-कौन से होते हैं? तो लिंग संलग्न दोष जो होते हैं आपके कलर ब्लाइंडनेस हो गया, हीमोफीलिया हो गया, और इसके अलावा जो आपका फिनाइल कीटोन्यूरिया है, ये तीनों रोग क्या होते हैं? लिंग संलग्न रोग है। तो आपसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया ये कि क्वेश्चन इस प्रकार बनेगा कि निम्नलिखित में से, निम्न में से, निम्न में से कौन सा, कौन सा लिंग संलग्न रोग, लिंग संलग्न दोष है या नहीं है, है या नहीं के हिसाब से पूछ लेगा। अगर नहीं का पूछता है तो ये चार, ये तीनों दे देगा वो, ये तीनों देके एक दूसरा दे देगा, जैसे डाउन सिंड्रोम दे दिया तो डाउन सिंड्रोम नहीं होगा, या फिर तीनों Down syndrome, cri, cri du chat syndrome और जो आपका इन्वर्ट सिंड्रोम है वो तीनों दे देगा, और उसके साथ साथ उनमें से एक दे देगा हीमोफीलिया दे देगा, तो और पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा आपका, अ, लिंग संलग्न दोष हैं, तो आपको भी हीमोफीलिया राइट हो जाएगा। इस प्रकार से क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। बात करते हैं सबसे पहले जो आपका कलर ब्लाइंडनेस है। कलर ब्लाइंडनेस क्या होता है? वर्णांधता, इसको हिंदी में बोलते हैं वर्णांधता। ये एक एक्स सहलगन रोग है। कैसा होता है? एक्स सहलगन रोग होता है। कौन? जो आपका वर्णांधता यानी कि कलर ब्लाइंडनेस एक्स सहलगन रोग है जो पुरुषों में अधिक होता है, यानी कि पुरुषों में क्या होता है? अधिक होता है। स्त्रियों में वाह स्त्रियाँ वाहक होती हैं और ये एक अप्रभावी सहलगन रोग है। क्या होता है? एक अप्रभावी सहलगन रोग है जो एक्स गुणसूत्र पर स्थित होता है। यानी कि जो अगर ये मान लो ए मेल है, मेल नॉर्मल मेल क्या होता है? नॉर्मल मेल का होता है एक्स एक्स, एक्स वाई होता है सॉरी, और फीमेल का क्या होता है? नॉर्मल फीमेल का होता है एक्स वाई, एक्स एक्स, ठीक है, एक्स एक्स होता है। अगर इनमें ये, ये सस्पेक्टेड है, ये सस्पेक्टेड है, एक सस्पेक्टेड है, तो ये तो वहाँ का काम करेगी, लेकिन अगर ये सी कंडीशन आ जाती है और इसमें एक्स सस्पेक्टेड, क्योंकि एक्स संलग्न रोग है तो एक्स के एक्स क्रोमोसोम के साथ जुड़ा रहता है, तो ये अगर ये कंडीशन आ जाती है तो ये बिल्कुल क्या हो जाएगा, ब्लैंड कलर ब्लाइंडनेस ही मिलेगा, यानी कि पुरुषों में होने की संभावना इसमें बहुत ज़्यादा मिलती है। क्योंकि पुरुषों में क्या होता है, पुरुषों में एक जो सेक्स क्रोमोसोम होता है एक एक्स होता है और एक वाई होता है। ये किसके साथ जुड़ा रहता है? एक्स के साथ जुड़ा रहता है, तो एक्स के साथ यहाँ जुड़ा रहेगा, तो यहाँ पर पुरुष में क्या होता है, ये अधिक प्रभावी होता है और उसमें कलर ब्लाइंडनेस पाई जाती है। अगर पुरुष, पुरुष कभी भी वाहक नहीं होगा, याद रखना कलर ब्लाइंडनेस का, कलर ब्लाइंडनेस का ये इंपॉर्टेंट, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। कलर ब्लाइंडनेस का जो वाहक कभी भी मेल नहीं होगा, वाहक कभी भी मेल नहीं होगा, ठीक है, इसका मेल कभी भी मेल इसका वाहक नहीं होगा, ओनली फीमेल ही इसकी वाहक रहेगी, यानी ठीक है, ये चीज़ याद ध्यान रखना कि ये ओनली फीमेल ही वाहक रहती है। जो आपका कलर ब्लाइंडनेस वाला जो जीन है, ये क्या जो रोग है, ये अप्रभावी सहलगन रोग है। कैसा है? एक अप्रभावी सहलगन रोग है। आगे अपन बात करते हैं हीमोफीलिया या रक्तस्रावी रोग या सही रोग। हीमोफीलिया जो रोग होता है, आपको ये भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही रोग है, तो हीमोफीलिया जो रोग होता है उसको सही रोग भी बोला जाता है, रक्तस्रावी रोग भी इसे कहा जाता है। स्कंदन करने वाले कारकों का अभाव होता है हीमोफीलिया में। इंपॉर्टेंट बात, कौन सा डिजीज है, कौन सी लिंग संलग्न डिजीज है जिसमें रक्त स्कंदन करने वाले कारकों का, यानी कि जो क्लोटिंग करने वाले जो कारक होते हैं उनका अभाव होता है। ये एक अप्रभावी संलग्न रोग है। ये भी क्या होता है, एक अप्रभावी संलग्न रोग है और जो एक्स गुणसूत्र पर स्थित होते हैं, और जो कहाँ होते हैं, एक्स गुणसूत्र पर स्थित होते हैं, ठीक है। आगे अपन बात करेंगे हीमोफीलिया। हीमोफीलिया को शाही रोग बोला जाता है, रक्तस्रावी रोग भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें क्या है ना, क्लोटिंग नहीं हो पाती, ब्लड का थक्का नहीं बन पाता, यानी कि इसमें क्लोटिंग करने वाले जो फैक्टर्स होते हैं उन फैक्टर्स का क्या होता है, इसमें अभाव होता है। किसमें, हीमोफीलिया में। हीमोफीलिया को शाही रोग बोला जाता है। अगली बात, इसमें क्लोटिंग करने वाले फैक्टर का अभाव होता है, ये भी एक अप्रभावी संलग्न रोग है जो एक्स गुणसूत्र पर ही होता है, यानी कि कलर ब्लाइंडनेस भी एक्स गुणसूत्र पर होता है और हीमोफीलिया भी किस पर होगा, एक्स गुणसूत्र पर ही स्थित होता है।
आगे हम बात करते हैं सिकल सेल एनीमिया, जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। सबसे इम्पोर्टेंट बात या पॉइंट ये है कि सिकल सेल एनीमिया क्या होता है। यह एक वंशानुगत रोग है। ये भी क्या है, एक वंशानुगत रोग है जो ऑटोजोमल गुणसूत्रों से उत्परिवर्तन के कारण होता है। ऑटोजोमल गुणसूत्रों में वो बाकी लिंग गुणसूत्रों की बात है, लेकिन जो आपका सिकल सेल एनीमिया है, सिकल सेल एनीमिया ऑटोजोमल गुणसूत्रों में उत्परिवर्तन के कारण होता है। किसके कारण? जो ऑटोजोमल यानी कि जो ऑटोजोमल गुणसूत्र होते हैं उनके दैहिक गुणसूत्र जो होते हैं उनमें उत्परिवर्तन के कारण होता है। इसमें हीमोग्लोबिन की जो सिकल सेल एनीमिया होता है, इसमें हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला के, याद रखना सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, सिकल सेल एनीमिया में हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला में छठवें अमीनो एस, अम्ल, अमीनो एसिड के ग्लूटेमिक अम्ल की जगह, ग्लूटेमिक अम्ल की जगह जगह पर वेलिन अम्ल का आ जाता है। यानी कि जो सिकल सेल एनीमिया हो जाता है, सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, जो हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला होती है, हीमोग्लोबिन की, याद रखना, हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला, हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला के छठे स्थान पर, हीमोग्लोबिन के बीटा श्रृंखला के छठे स्थान पर छठे अमीनो अम्ल, यानी कि छठवां अमीनो अम्ल जो होता है, बीटा श्रृंखला का जो छठवां अमीनो अम्ल होता है, उसमें ग्लूटामिक अम्ल की जगह वेलिन अम्ल आ जाता है। इसमें आरबीसी की आरबीसी की जो आकार होता है वो कैसा हो जाता है, हंसियाकार, यानी कि आपकी जो धराती होती है हंसिया होती है, हंसिया के आकार की इसकी आरबीसी आपकी हो जाती है और ओटो का परिवहन नहीं होता। सिकल सेल एनीमिया में आपको समझ में आ गया होगा। सिकल सेल एनीमिया एक autosomal chromosome chromosome mutation, chromosome में म्यूटेशन के कारण होता है और ये एक हेरिडिटी यानी कि वंशानुगत रोग है। इसमें हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला के छठवें छठवें अमीनो अम्ल में ग्लूटामिक अम्ल की जगह वेलिन अम्ल आ जाता है। इसमें आरबीसी का जो आकार होता है वो हंसिया के आकार का हो जाता है। कैसा हो जाता है? हंसिया के आकार का हो जाता है और इसमें ओटो का परिवहन नहीं होता। नोट, सिकल सेल एनीमिया वाले व्यक्तियों में मलेरिया नहीं होता। सबसे अच्छी बात, आप सभी ने मलेरिया का नाम सुना होगा। आजकल मलेरिया और डेंगू अच्छे तरीके से चल रहे हैं इस टाइम पर, लेकिन आप सभी ने सुना होगा कि मलेरिया, तो जो सिकल सेल एनीमिया से जो भी ग्रसित रोग होते हैं, जिनका सिकल सेल एनीमिया हुआ रहता है, उनको कभी मलेरिया नहीं होता। तो आप सभी अभी जो मलेरिया वाली कंडीशन है, इस कंडीशन को देखते हुए आरएचएस ये क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि कौन सा रोग है जिसमें मलेरिया नहीं होता। ये एक आप आरबीएससी बुक्स में भी आपके लिए पॉइंट कंसिडर है और एनसीईआरटी बुक्स में भी आपको ये चीज़ पढ़ने को मिल जाएगी। ठीक है, तो सिकल सेल एनीमिया वाले व्यक्तियों में मलेरिया नहीं होता, स्टार लगा लेना इस बार, क्योंकि मलेरिया डेंगू बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो क्योंकि क्वेश्चन उठा सकता है, मेडिकल डिपार्टमेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। बात करते हैं फिनोल केटोनेरिया की। तो फिनोल केटोनेरिया क्या होता है, जिसे फेनिल कीटोन मेह भी बोलते हैं, फिनोल केटोन मेह भी बोलते हैं और फिनोल केटोनेरिया भी इसका नाम है। यह रोग बारहवीं जोड़ी ऑटोसोमल क्रोमोसोम में अप्रभावी उत्परिवर्तन के कारण होता है। यानी कि जो सिकल सेल एनीमिया है और जो आपका फिनोल केटोनेरिया है, यह ऑटोसोमल क्रोमोसोम की वजह से होते हैं, जबकि आपका जो हीमोफीलिया और कलर, कलर ब्लाइंडनेस है ये सभी किससे होते हैं, ये सभी आपके क्रोमोसोम के क्रोमोसोम्स यानी कि सेक्स क्रोमोसोम की वजह से सेक्स क्रोमोसोम जो संलग्नता होती है उनकी वजह से होती है, कॉम्बिनेशन की वजह से ये होता है। ठीक है, अपन बात करते हैं फिनोल कीटोनेरिया। तो फिनोल कीटोनेरिया बारहवीं जोड़ी ऑटोसोमल क्रोमोसोम में, बारहवीं जोड़ी ऑटोसोमल क्रोमोसोम में अप्रभावी उत्परिवर्तन के कारण होता है। क्या होता है? अप्रभावी उत्परिवर्तन के कारण होता है। इसमें फेनिल हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम का निर्माण नहीं हो पाता, यानी कि जो ऑटोसोमल क्रोमोसोम से अप्रभावी उत्परिवर्तन के कारण होता है। कैसा होता है? अप्रभावी उत्परिवर्तन के कारण होता है। लेकिन जो इसकी सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, इसमें फेनिल हाइड्रोक्सिलेज, फेनिल हाइड्रोक्सिलेज का निर्माण नहीं हो पाता। इसका इंपॉर्टेंट बात ये याद रखना, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फेनिल कीटोनुरिया में क्या होता है, तो फेनिल कीटोनुरिया में बारहवीं जोड़ी क्रोमोसोम पर इफेक्ट होता है और इफेक्ट होता है, बस इतना याद रखना है। दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है कि इसमें फेनिल हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम का निर्माण नहीं हो पाता। किसका? फेनिल हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम का निर्माण नहीं हो पाता। ठीक है, तो आपकी ये संलग्नता यानी कि जो संलग्नता वाला टॉपिक था वो कंप्लीट हो गया। और अब हमें दस पॉइंट बारह पॉइंट इनको एक बार दोबारा से रीड कर लेते हैं, जिसमें अपन ने जितना भी अपन अभी पढ़ा संलग्नता के बारे में सारी चीज़ इसमें दोबारा से रिपीट हो जाएगी, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, सारा आपका क्लियर रहेगा। फिर अपन कल स्टार्ट करेंगे म्यूटेशन, कल वाले क्लास में म्यूटेशन कंप्लीट कर लेंगे और बाकी आपका सबका डिस्कस कर लिया जाएगा। बात करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके लिए लिए हुए हैं। मनुष्य में बाईस जोड़ी अलिंग गुणसूत्र एवं एक जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। मैंने ये बात कल आपको कल वाली क्लास में बताई थी कि हमारी बॉडी में बाईस जोड़ी, बाईस जोड़ी sex chromo no sorry autosomal autosome यानी कि ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स, बाकी जो वन जोड़ी होता है वो क्या होता है, सेक्स क्रोमोसोम पाए जाते हैं। अलिंग गुणसूत्रों में असामान्यताओं आने पर डाउन सिंड्रोम यानी कि अलिंग गुणसूत्रों में यानी कि जो आपके जो ऑटोसोमल क्रोमोसोम होते हैं उनमें असामान्यता यानी कि कुछ हेर फेर आने में, कुछ बदलाव आने से उनमें डाउन सिंड्रोम, एडवर्ड सिंड्रोम और, और अन्य रोग जैसे कि क्राई टू चैट सिंड्रोम, यह मैंने कल आपको पढ़ा दिया था, ये रोग हो जाते हैं। लिंग गुणसूत्रों में असामान्यताओं यानी कि जो लिंग गुणसूत्र होते हैं उनमें असामान्यता आने के कारण टर्नर सिंड्रोम, क्लाइनफेल्ट सिंड्रोम या फिर पुरुषों में एक्स का अधिक होना, वाई का अधिक होना, ये चीज़ें उनमें आ जाती है। ये सब लिंग गुणसूत्रों के असामान्यताओं के कारण होते हैं। एक गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीन संलग्न जीन कहलाते हैं, यानी कि एक ही गुणसूत्र पर, मान लो कोई एक गुणसूत्र पर उस पर पाए जाने वाले जितने भी जीन हैं सारे जीन क्या कहलाएंगे, संलग्न जीन कहलाएंगे। तो सिंपल आपको उतनी ऊपर वाली बड़ी जो डेफिनेशन थी वो याद नहीं रखो तो इतना भी कर रख सकते हो कि एक गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीन संलग्न जीन कहलाते हैं, यह संलग्न समूह कहलाते हैं। जीनों के मध्य दूरी संलग्नता की प्रतिशतता का निर्धारण करती है। जो जीन होते हैं उनके मध्य जो दूरी होती है वो संलग्नता की प्रतिशतता का निर्धारण करती है। दूरी कम होने पर संलग्नता का प्रतिशत अधिक यानी कि जीनों के मध्य जो दूरी होती है वो किसको प्रतिशत, वो जीनों के मध्य की दूरी संलग्नता की प्रतिशतता का निर्धारण करती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह है कि संलग्नता की प्रतिशत, सॉरी, संलग्नता की प्रतिशतता किसके द्वारा निर्धारित होती है? तो जो जीनों के मध्य जो दूरी होती है उसके द्वारा संलग्नता की प्रतिशतता की दूरी निर्धारित हो, पर, सॉरी, संलग्नता की जो प्रतिशतता होती है उसका निर्धारण जीनों के मध्य की दूरी के आधार पर किया जाता है। दूरी कम होने पर संलग्नता का प्रतिशत अधिक होता है। इंपॉर्टेंट ये, जितनी ज़्यादा जीनों के मध्य दूरी होगी उतनी ही संलग्नता प्रतिशत कम होगी और जितनी ज़्यादा कम दूरी होगी उतनी संलग्नता अधिक होगी। देख सकते हो आप, दूरी कम होने पर संलग्नता प्रतिशत अधिक होता है, दूरी अधिक होने पर संलग्नता का प्रतिशत कम होता है। ठीक है, मनुष्य में जीन विनिमय की परिघटना द्वारा पुनर्योगजी या जीनों के नए संयोग बनाए जाते हैं, यानी कि मनुष्य में जीन विनिमय की प्रोसेस के द्वारा रिकॉम्बिनेंट जीन, रिकॉम्बिनेंट या जीनों के नए संयोग बनते हैं। ठीक है, जीन विनिमय अर्धसूत्री विभाजन अथवा युग्मक निर्माण के समय होता है। जीन विनिमय अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के जो अपन ने बात की, जो जीन विनिमय होता है, तो जीन विनिमय आपका प्रोफेज फर्स्ट के पेकाइटिन अवस्था में होता है। पेकाइटिन अवस्था में होता है, समजात गुणसूत्रों के, समजात गुणसूत्रों के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के मध्य होता है। ये बात अपन आगे डिस्कस कर चुके हैं। यानी कि अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के पेकाइटिन अवस्था में होता है और युग्मक निर्माण के समय होता है। इसके परिणाम स्वरूप संतति में नए लक्षण आ जाते हैं। यानी कि जो जीन विनिमय होता है, जीन विनिमय के परिणाम स्वरूप संतति में क्या हो जाते हैं, नए लक्षण आ जाते हैं। ये लक्षण जिनके जीन, जिनके जीन लिंग गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं, ये लक्षण जिनके जीन गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं लिंग गुणसूत्रों पर, वहाँ लिंग मिश्रता मैंने आपको बताया था, यहाँ पे जो अपन ने यहाँ पढ़ा था ये चीज़, यहाँ लिंग मिश्रता तो आप लिख लेना। यहाँ पे ऐसे जीन जिनके गुणसूत्र, जिनके जीन गुणसूत्र पर होते हैं, लिंग गुणसूत्र पर होते हैं, किस पर होते हैं, लिंग गुणसूत्र पर होते हैं। लिंग संलग्न जीन या इन लक्षणों की वंशानुगति को लिंग संलग्न लक्षणों की वंशानुगति कहते हैं। कुछ रोग जैसे कि वर्णांधता, हीमोफीलिया आदि इसके एग्जाम्पल है। इसके अलावा sickle cell anaemia, sickle cell anaemia इसके एग्जाम्पल नहीं है। सिकल सेल एनीमिया लिंग से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। ये आपका ऑटोजोमल है, ये मेल में भी हो सकता है, फीमेल में भी हो सकता है। फिनोल कीटोनेरिया भी मेल में भी हो सकता है, फीमेल में भी हो सकता है, ये ऑटोजोमल है। तो जो लिंग संलग्नता, लिंग संलग्न जो है, लिंग संलग्न ओनली दो ही हैं, कलर ब्लाइंडनेस और हीमोफीलिया, ये दो ही हैं आपका जो लिंग संलग्न है। बाकी फिर सिकल सेल एनीमिया और फिनोल कीटोनेरिया ये क्या ऑटोजोमल, ऑटोजोमल हैं, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं, आगे किसकी बात करेंगे। फिनाइल सिकल सेल एनीमिया दोषपूर्ण हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन, यानी कि ऑक्सीजन का परिवहन नहीं करता, यानी कि जो सिकल सेल एनीमिया से दोषपूर्ण है, जिसमें सिकल सेल एनीमिया हो रखा है, उसमें ऑक्सीजन का परिवहन नहीं होता। इसके अलावा सबसे प्लस बड़ा प्लस पॉइंट ये कि सिकल सेल एनीमिया वाले पेशेंट में, सिकल सेल एनीमिया वाले पेशेंट में मलेरिया नहीं होता। क्या नहीं होता? मलेरिया नहीं होता। सिकल सेल एनीमिया में जो आरबीसी की साइज होती है वो कैसी हो जाती है, हंसिया के आकार की हो जाती है। कैसे हो जाती है, हंसिया के आकार की हो जाती है। फिनाइल कीटोनुरिया बीमारी अलिंग गुणसूत्रों में अप्रभावी उत्परिवर्तन के कारण होती है। यह बात मैं पहले भी बता चुका हूँ आपसे। जो आपकी फिनाइल कीटोनुरिया है, फिनाइल कीटोनुरिया डिजीज जो है उस वो अलिंग गुणसूत्रों में अप्रभावी उत्परिवर्तन के कारण होती है। इससे पीड़ित व्यक्ति में मानसिक दुर्बलता आ जाती है। फिनाइल कीटोनुरिया से पीड़ित जो भी व्यक्ति होता है उसमें मानसिक दुर्बलता आ जाती है। ठीक है दोस्तों, आप सभी को क्लास अगर अच्छी लग रही हो और आपका मन कर रहा हो कि शेयर करना चाहिए कि क्लास में कुछ दम है तो शेयर ज़रूर करिएगा। हीमोफीलिया रोग से पीड़ित मनुष्य में यदि एक छोटा सा घाव भी हो जाता है, हीमोफीलिया से पीड़ित व्यक्ति में अगर एक छोटा सा घाव भी हो जाता है तो उसका लगातार रुधिर बहता रहता है, अंत में उसकी मृत्यु हो जाती है। क्योंकि मैंने बताया था अभी हीमोफीलिया में क्या किसकी कमी होती है। हीमोफीलिया में हीमोफीलिया एक एक्स संलग्न जीव, एक्स संलग्न जीन से होने वाले डिजीज है, एक लिंग संलग्न डिजीज है। इसमें क्या होता है, आपका जो क्लोटिंग फैक्टर होता है, क्लोटिंग फैक्टर का इसमें अभाव होता है, तो इसमें आपका थक्का नहीं बन पाता, रक्त इसके अंदर नहीं हो पाता। तो अगर इसमें छोटा सा घाव भी हो जाता है इस रोग से पीड़ित में तो उसमें लगातार रुधिर बहता है और अंत में उसकी मृत्यु हो जाती है। तो यह रीजन है हीमोफीलिया में मृत्यु होने की। बात करते हैं जो आपका कलर ब्लाइंडनेस यानी कि वर्णांधता से पीड़ित व्यक्ति विभिन्न रंगों की पहचान नहीं कर पाता, ऐसे व्यक्ति को वर्णांध कहते हैं। वर्णांधता क्या होता है? वर्णांधता होता है कि विभिन्न रंगों की पहचान नहीं कर पाना, विभिन्न रंगों की पहचान नहीं कर पाना वर्णांधता कहलाता है और ऐसे व्यक्ति को वर्ण, को वर्णांध कहते हैं। तो दोस्तों आज की क्लास कैसी लगी? मैंने मेरी तरफ से मेरा सौ परसेंट देने की कोशिश की। अगर आपको कुछ कमी लगी हो तो प्लीज़ जो कमेंट बॉक्स है कमेंट में एक कमेंट करके बताना, मैं उसकी कोशिश करूँगा सुधारने की। कैंडिडेट्स बुक्स स्टॉक में है, आप ऑर्डर कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। प्रिंटेड बुक्स लो तो भी अच्छी बात है, नहीं लो तो और आप पीडीएफ लो, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, डेढ़ सौ रुपये में तीनों पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों आज अपना ये चैप्टर लगभग थोड़ा सा बच रहा है, म्यूटेशन अपन कर लेंगे। म्यूटेशन में अपन कितना टाइम लगेगा, लगभग पैंतालीस मिनट की क्लास हो सकती है म्यूटेशन की, पैंतालीस की नहीं तो चालीस मिनट की क्लास हो सकती है, क्योंकि इसमें कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी हैं, इस वजह से लगभग चालीस मिनट की क्लास हो जाएगी। इस इन एक्स्ट्रा पॉइंट्स में आपको कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलेगी, आपका रिवीजन हाथों हाथ होगा, तो एक्स्ट्रा पॉइंट ज़रूर आप पढ़िएगा। आपके पास बुक्स हैं, बुक्स अगर आपने ले रखी हो, पीडीएफ आपने ले रखी हो, तो ज़रूर उनको पढ़िएगा। आप एग्जाम कभी भी हो सकता है। ये एम्स के लिए, RUHS के लिए नहीं, एम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट क्लासेज होती हैं जो आपको लेना नेसेसरी है। ठीक है, इसको शेयर कर देना आपके पास जो भी ग्रुप हो या हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर आप में से कोई एक बंदा इसको ज़रूर डाल देना टेलीग्राम ग्रुप में। मैं अभी सभी को परमिशन दे दूंगा क्लास ख़त्म होने के बाद, तो आप सब खुद डालोगे तो और अच्छा रहेगा। क्लास ख़त्म होने के बाद डालना, हमारा जो क्यूज वाला ग्रुप है उसमें ज़रूर डालना। अगर आप क्यूज वाले ग्रुप में अभी तक नहीं जुड़े हो तो ज़रूर जुड़ जाना। तो आज क्लास कैसी लगी, मिलते हैं अगले सेशन में, धन्यवाद।